नौ प्लीज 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 मानने सदश है प्लीज बुरु नानक जी प्लीज मानने सदश है हम इनको इस तरह के से पूजते हैं आप इस तरह के से टेबिल पर मत रखो अब नानक जी के चित्र में भी आपको अभे मुद्रा दिखाई देगा गुरु नानक जी भी कहते हैं कि दरो मत दराव मत और पंजाब से गुरु नानक जी मिद्दा तक गए थाइलांड तक गए अफगानिस्तान गए स्री लंका गए किसी से हिंसा नहीं की अहिंसा की बात की सत्य की बात की और किसी को उन्होंने अपनी जिंदगी में नहीं दराए उसके बाद जीजस क्राइस की इमिज देखिए उसमें भी आपको अभे मुद्रा दिखाई देगा जीजस क्राइस की इमिज में भी अभे मुद्रा दराव मत और जीजस क्राइस ने कहा कि अगर आपको कोई थपड मारता है तो दूसरा गाल दिखा देगा उसके बाद बुद्ध भगवान अभे मुद्रा दरो मत दराओ मत अहिंसा मतलब और अंत में महवी दरो मत दराओ मत अभे मुद्रा मतलब हिंदुस्तान के इतिहास में तीन फाउंडेशनल आइडियाज है मोदी जी ने अपने भाचन में एक दिन कहा कि हिंदुस्तान ने किसी पर आक्रमन नहीं किया उसका कारण है क्योंकि ये देश अहिंसा का देश है ये देश डर का देश नहीं है तो हमारे सारे के सारे महापुर्शों ने अहिंसा की बात की डर मिटाने की बात की डरो मत डराव मत डरो मत और दूसरी तरफ शिवजी कहते हैं डरो मत डराव मत अभे मुत्रा दिखाते हैं अहिंसा की बात करते हैं तरिशूल को जमीन में गार देते हैं और जो लोग अपने आपको हिंदू कहते हैं वो 24 गंटा हिंसा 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 नफरत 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 आप हिंदू हो ही नहीं आप नहीं किक्षी कि यसे पीचे नहीं हटना चाहिए यह कि अढ़ा प्रतीक है अबेकौता इसे की जा इसे जो हमें एह से अबैस्ट रहो जोरा आप आप समझे यह इस लिए चिला रहे हैं कि तीर जांपे दिल में लगा है इसलिए चिला रहे हैं लेगो चुप हो गए देखे स्वीकल सर चुप हो गए सब मानियस आप प्रतिपश्क के नेता हैं किसी की भावनाओं को टेस्ट नी पहुचे यह जो यह विशय बहुत गंबीर है पूरे हिंदू समाज को फुर्शक कहना यह गंबीर विशय हैं अपको आपको ना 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 नेरेंदे मोदी जी पूरा हिंदू समाज नई है बी जेपी पूरा हिंदू समाज नई है, RSS पूरा हिंदू समाज नई है ये ठेका नहीं है पीजेपी का मान्य अध्यक्षी सोड सराबा करकर इतने बड़े वाक्या को छिपाया नहीं जा सकता वीपक्स के नेता जी ने केटोगरिकली कहा है कि जो अपने आपको हिंदू कहते हैं वो हिंसा करते हैं मैं फीर से रिपीट करना चाहता है उनका वाक्य था जो अपने आपको हिंदू कहते हैं वो हिंसा की बात करते हैं हिंसा करते हैं मान्य वर इस देश में साइद इनको मालूम नहीं है करोड़ों लोग अपने आपको गर्व से हिंदू कहते हैं क्या वो सभी लोग हिंसा की बात करते हैं हिंसा करते हैं हिंसा की भावना को हिंसा की भावना को किसी धर्म के साथ जोड़ना और ये सदन में और सन्वाइदानिक पत पर बैठे हुए व्यक्ति ने मैं मानता हूं मान्यवर उन्होंने इसकी माफी मागनी चाहिए मान्यवर मैं उनको एक गुजारीज भी करना चाहता हूं कि इसलाम में अभई मुद्रा इस पर इसलाम के विद्वानों का मत एक पार वो ले ले गुरु नानक साब की अभई मुद्रा पर एस जी पीसी का मत वो ले ले और मान्यवर अभई की बात तो इनको करने का कोई अधिकार नहीं है आपात काल में पूरे देश को इन्होंने भई भीत करा है यह को लोगों को जल में डाला और अतांक वैचारी का अतांक अगर कभी था तो आपता अपात काल के बग था और मान्यवर मान्यवर दिल्ली में दीन रहाणे हजारो सीख बाईयों का कतलयाम उनके इसासर में हुआ है अगर आप श्री राहूल गांधी नेता प्रतिपक्स पहला भासन होने के पावजूद माभी मागनी चाहिए ना के वल सदन पुरे देश की माभी मागनी चाहिए अगर आप शिव जी को देखें तो उनकी इमिट से आपको पता लगता है कि हिंदू तर्न नहीं पहला सकता दू हिंदू हिंसा नहीं पहला सकता दू नफरत नहीं पहला सकता और बीजेपी 24 गंटा नफरत हिंसा नफरत हिंसा नफरत हिंसा नफरत हिंसा सर कहां कहां तक इन लोगों ने डर खेला दिया मैं आपको आयोधिया से शुरू करता हूँ सर नमस्कार आयोधिया ने आपको मेशिक बेजा आयोधिया ने राम बद्वान इस सब्सक्राइब को इसके कुछ सदक्स्यों को क्या मुक्ति दे गई है आपके गाइडन्स के बाग भी बार बार तस्विर बताना पूरे बीजेपी को हिंसा कर रही है एसे कहना खड़े होकर एक दूसरे के पीच में हस्त दून करना सारे नियम इनके इनको लागू नहीं होते है नियम मालू नहीं है तो प्रूशन रख ले साथ सदन इस तरह से नहीं चल सकता है यह सदन मेरा आप से आग रहे कि यह सदन ओडर में रहना चाहिए नियम के अनुसा रहना चाहिए यह हम सभी सदस्यों का आप से विनंती है इस ठीका सर एक रेट फ्लीट माने सदस्यकन आप ही किता बता है तो यह अपिक्षा करता हूं कि अपन इसके नियम प्रक्राइए चले है नो आपने बताया था नियम नो माईक दीजए सर हां सर मेरा सवाल है सर इस माईक का कंट्रोलर किसके हात ने है प्लीज बैठे इभाने बैठे प्लीज बाहने बैठे प्लीज ये बार कई बार विशे उठ गई और बहुत गंभीर और मानिये सदश्य आप प्रतिपश के नेता हैं आप सदन के बार भी ये बात कहते हैं कि माइक बंद कर देते हैं मैंने कई बार आगरे पुर्व किया कि आशन पर इस तरीके का आरोप ने लगाए है आशन पर सभी दल के प्लेच आशन पर सभी दल के लोग बेड़ते हैं और सभी दल के लोग सभापती तालिकाप हैं और सब जानते हैं कि एक वैस्ता होती है जिस भी मानने सदश्यों को आग्र किया जाता है बोलने का वो बोला जाता है और जिसको आग्र नहीं किया जाता उसका माइक चालू नहीं होता आप बोलने के लिखड़े आपका माइक कभी बन नहीं हुआ कभी बन नहीं हुआ आप अगर आशन में जो भी विराज रहे हैं वो अगर आपका नाम नहीं बुकारते हैं तब माइक चालू नहीं होता यह वैस्ता हमेशा इस सदन की रहिए पुराने में भी और नहीं में भी कभी आशन वेखती पर माइक का कंट्रोल नहीं होता दूसरा मानने प्रतिपश के आप देता हैं और आप से अपिक्षा की जाती है कि आप लोगसमा की प्रक्रियाकाल संचार नियम का पालन करें सविधान की जो वैस्ता हैं दे रखे यह उसकी पालन करें और सदन में बोलते समय किसी भी धर्म को के उपर ऐसा आश्यप भी करें जिससे पूरे देश के है जै कर शर क्यार मेरा मैं बिदको आपकी रिस्पेक्ट करता हूं सबीकर से मगर के मेरे भाषन के बीच में सक्चाई है कि माय कॉफ हो जाता है कि अब आप में देखा आपने देखा मैंने अजयोधिया शप्र यूज़ किया और माई तो तो आयोधिया ने राम की राम भगवान की जनम भूमी प्लीज ब्रादर ब्रादर राम भगवान की जनम भूमी ने बीजे पी को मेसेज दिया और यह आपके सामने मेसेज बैठे हुए है मैंने इसे पूछा कल कॉफी पी इसे मैंने पूछा बताईए मैंने पूछा कि बताईए ये हुआ क्या बीजेपी ने बीजेपी ने राम मंदर का इनाउगरेशन किया बोलने दीजे राम मंदर का इनाउगरेशन किया नाम बोलने की कोई जरुवत नहीं है मैं बाशन दे रहा हूँ आप नहीं दे रहे हो मुझे बोलना है जो बोलना है मुझे नाम लेने के कोई ज़रुबत नहीं मुझे जो बोलना है मैं बोलूंगा तो ऐोदिया ने मेसेज दिया और मैंने इनसे पूछा कि हुआ क्या और इनका जवाब आया मैंने उनसे पूछा कि आपको कब पता लगा कि आप अयोदिया में जीत रहे हो और आपने कहा पहले दिन से मुझे पता था सभी बाद और मैंने कहा ये क्या हुआ उन्हें न कहा राहुल जी अयोदिया में एरपोर्ट बना अयोदिया की जंता से जमीन छीनी गई और आज तक उन्हें मुआफ़ा नहीं मिला है उन्होंने कहा सभी बाद उन्होंने कहा कि अयोदिया में जो भी छोटे छोटे दुकानदार थे जो भी छोटी छोटी बिल्डिंग्स थी उन्सारों को तोड़ कर गिरा दिया गया और उन लोगों को सड़क पर कर दिया गया इन्होंने ये भी कहा कि अयोदिया के इन्योगरेशन में अयोदिया की जंता को बहुत दुक हुआ क्योंकि इन्योगरेशन में अदानी जी थे अमबानी जी थे मगर अयोदिया का कोई लिए और ये कारण था कि अयोदिया की जनता में उनके दिल में नरेंद्र मोदी जी ने भाए डाल दिया उनके जमीन ले ली उनके घर गिरा दिये और फिर अयोदिया के गरीब लोगों को किसानों को मजदूरों को मंदिर की इनॉगरेशन तक नहीं जाने लिए मंदिर के इनॉगरेशन छोड़ो उसके बाहर भी जाने लिए और इसी लिए अयोदिया की जनता ने अच्छा इन्हों ने मुझे एक और बात बोली तीन बार इन्हों ने कहा कि तीन बार नरेंद्र बोदी ने टेस्ट किया दो बार क्या मैं अयोधिया से लड़ जाऊ और सर्वेयर्ज ने कहा अयोधिया में मत लड़ जाना अयोदिया में बत्र लड़ी जाना अयोदिया की जंता हरा देगी और इसलिए प्रधान मंत्री वारा नसी गए और वहां बच के निकले तो अयोदिया की जंता को डराया पूरे देश को डरा दिया मैं आपको बताता हूँ आज सुबह माया राजनात सिंग जी ने मुस्कुरा के मुझे नमस्ते की और मोदी जी बैटे हैं मुस्कुराइट नहीं सिरियस नमस्ते भी नहीं करते कहीं मोदी जी ना देख लें प्रॉब्लम हो जाएगी वह ही कहानी गड़करी जी की है सचाई है अरे भाई या योदिया की जंता को छोड़ो यह तो भीजेपी वालों को डराते हैं कि माने प्रतिपश्के नेता आप सदन के वरिष्ट नेता है मेरा आपसे आगर है कि राश्टपती अभी भाशन पर डिवेट हो रही है इसकी गरीमा राश्टपती अभी भाशन की गरीमा रखे ना कि यह तो अपेक्षा आपसे सब करते हैं कि आप राश्टपती भाशन पर बोलें मीतियां पर बोलें कारेकमों पर बोलें आप वेक्ति गज़भू से करते हैं करते हैं